देखिए दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो हमेशा कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताते रहते हैं कि हम इस ज़िले से हैं, उस ज़िले से हैं, तो इसलिए कोई भी ज़िला का भर्ती आता है तो आपको हम बताने की कोशिश करते हैं। तो अभी जो है बिहार के दो ऐसे ज़िले हैं जहां पे भर्ती निकाली जा चुकी है और इसका जो आवेदन फॉर्म है उसको भी शुरू कर दिया गया है। ऐसे में आप कम पढ़े लिखे भी हैं तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। कैसे आवेदन करेंगे, कौन सा पोस्ट है, कौन कौन सा ज़िला है, सभी जानकारी इस वीडियो में क्लियर करके बताएंगे। लेकिन उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा। साथ ही साथ आप कौन से ज़िले से आते हैं एक बार हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, तो इस तरह से जो भी भर्ती आती रहती है उसके बारे में आपको हम जानकारी देने की कोशिश करेंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो है अरवल से निकाली गई है और भी कुछ ज़िलों के लिए भर्ती है, उसके बारे में आपको हम बताएंगे। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो भी पद भरे जाएंगे वो जो है संविदा के आधार पे भरे जाएंगे और इसमें जो है छः प्रकार के अलग अलग पोस्ट यहाँ पे रखे गए हैं। चलिए सभी के बारे में आपको हम विस्तार से बताते हैं। देखिए, पहला जो पोस्ट है मैनेजर और कोऑर्डिनेटर का है, जिसमें महिला जो सामान्य वर्ग से होती हैं उनके लिए आरक्षित रखा गया है। एक पोस्ट है और सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये जो है प्रति माह मानदेय दिया जाएगा। बीस से पच्चीस सॉरी पच्चीस से लेकर पैंतालीस के बीच में जो है उम्र होना चाहिए। और शैक्षिक योग्यता में बोला गया है कि समाज कार्य, समाजशास्त्र, मनोविज्ञान, विधि या फिर अन्य किसी सामाजिक विज्ञान विषय में अगर स्नातक यानी कि बीए किया हुआ है या फिर स्नातक के साथ किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय या फिर प्रतिष्ठित संस्थान से बाल संरक्षण काउंसलिंग विकास में डिप्लोमा या फिर सर्टिफिकेट कोर्स किया हुआ है तो इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। बताया गया है कि बच्चों के विकास कार्य में कम से कम दो वर्ष का जो है अनुभव होना चाहिए और साथ ही साथ एमएक्स ऑफिस पे काम करने का जो है क्षमता भी होना चाहिए। सामाजिक कार्यकर्ता सह अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर का भी पोस्ट रखा गया है। सामान्य के लिए एक पोस्ट है, चौदह हज़ार रुपये सैलरी है, बाईस से लेकर पैंतालीस वर्ष के बीच में उम्र रखा गया है। समाज कार्य, मनोविज्ञान या फिर अन्य किसी भी सामाजिक विज्ञान में स्नातक पास किया है तो फॉर्म को फिल कर सकता है। विषम परिस्थितियों में रहने वाले बच्चों के साथ कार्य करने के कम से कम एक वर्ष का जो है अनुभव भी मांगा गया है। उसके बाद नर्स का पोस्ट है, नौ हज़ार रुपये सैलरी मिलेगा, पैंतालीस वर्ष तक उम्र रखा गया है। सरकार भारतीय नर्सिंग परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त नर्सिंग संस्थान से नर्सिंग में इंटरमीडिएट डिप्लोमा पास है तो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। हॉस्पिटल स्वास्थ्य सुविधा में कम से कम एक वर्ष का जो है अनुभव भी बोला गया है। उसके बाद यहाँ पे आया का पोस्ट है और चौकीदार का पोस्ट है। तो आया का जो है छः पोस्ट है, छः हज़ार रुपये सैलरी प्रति माह दिया जाएगा, बीस से पैंतालीस वर्ष के बीच में उम्र होना चाहिए। लिखने पढ़ने में सक्षम है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं और सेम चौकीदार का भी लिखने पढ़ने में सक्षम है तो फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए बोला गया है, आप खुद यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो है फॉर्म ऑफलाइन के माध्यम से आपको भरना होगा। विहित पत्र में फॉर्म को फिल करके आपको जिला बाल संरक्षण इकाई किसान भवन प्रखंड परिसर अरवल अरवल यानी कि अरवल जिला से वैकेंसी आई हुई है और वहीं के निवासियों से जो है आवेदन फॉर्म मांगा गया है। तो अरवल बिहार पिन कोड अस्सी चौवालीस जीरो एक पे आपको सेंड करना होगा।
और ये जो है दस एक दो हज़ार तेईस से पहले आपको आवेदन पत्र भेज देना होगा। और इसका जो आवेदन पत्र है आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अरवल का जो एन आई सी वाला वेबसाइट है वहाँ से इसका जब नोटिफिकेशन रिलीज होगा, मतलब हुआ है, तो उस समय जो है वहाँ पे फॉर्मेट को भी अपलोड कर दिया जाएगा, जहाँ से आप इसको डाउनलोड करके फॉर्म को फिल करके सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे कहा गया है कि जो भी आप फॉर्म फिल करेंगे उसमें पद का नाम ज़रूर लिखित करेंगे। जो भी लिफाफा आपका होगा उस पर यहाँ पे बताया गया, इसको एक बार देख लीजिएगा। और एक से अधिक पदों पे जो है आवेदन करने का मौका आपको नहीं मिलेगा, ये भी यहाँ पे क्लियर करके बताया गया है। साथ ही साथ आवेदन पत्र के साथ सभी जो भी आपका शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र है या फिर अंक प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, आवासीय प्रमाण पत्र की सेल्फ अटेस्टेड जो है कॉपी लगाकर यहाँ पे भेजना होगा। बताया गया है कि एक से चार तक के जो भी पोस्ट है उसमें गणना सत्यापन हेतु मैट्रिक का प्रमाण पत्र, अंक पत्र एवं पाँच से लेकर छः तक के जो भी पोस्ट है उसके लिए जन्म प्रमाण पत्र, पैन कार्ड या फिर आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस की सेल्फ अटेस्टेड छायाप्रति संकलन करना अनिवार्य होगा। उसके बाद बोला गया है कि इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर होगा इंटरव्यू बेसिस पे होगा, यानी कि कुछ आपसे मौखिक पूछा जाएगा, जिसका यहाँ पे डेट भी दिया गया है। आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि मैनेजर, कोऑर्डिनेटर, सामाजिक कार्यकर्ता सह अर्ली चाइल्डहुड एजुकेटर नर्स के लिए अठारह एक दो हज़ार तेईस को साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े चार बजे के बीच में आपका जो है साक्षात्कार होगा, जिसमें आपसे कुछ पूछे जाएंगे जैसे कि इंटरव्यू के बेसिस पे। उसके बाद जो चिकित्सक है या फिर चौकीदार आया है, इनका बीस एक दो हज़ार तेईस को सुबह साढ़े ग्यारह बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक जो है आपका यहाँ पे इंटरव्यू होगा। स्थान आपका दिया गया है जिला बाल संरक्षण इकाई कार्यालय अरवल में आपका इंटरव्यू होगा, ठीक है। तब आपका जाकर यहाँ पे सिलेक्शन होगा। तो इस तरह से जो है जानकारी यहाँ पे निकल के आया हुआ है। तो फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो ज़रूर फिल करें। अब नेक्स्ट जो वैकेंसी है वो आप देखेंगे कि ये जो है रोहतास सासाराम से निकल के आया हुआ है। तो इसलिए हम कहते हैं कि आप कौन से ज़िले से आते हैं एक बार हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, तो उसके रिगार्डिंग भी हम जानकारी देंगे, क्योंकि प्रीवियस वीडियो में बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था, तो जो भी जानकारी निकला हुआ है वो जानकारी हम आपके सामने लेकर आए हुए हैं। तो इसमें भी सेम वही पोस्ट रखे गए हैं, आप एक बार देखेंगे तो वही यहाँ पे मैनेजर कोऑर्डिनेटर का पोस्ट है, जिसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम वही चीज़ मांगा गया है। तो एक एक बार इसको देख लेंगे अपने हिसाब से, सेम वही है। देखिए आया का भी यहाँ पे छः पोस्ट रखे गए हैं और छः हज़ार रुपये सैलरी मिलेगा। और इसका भी बोला गया है कि पोस्ट के माध्यम से ही आवेदन करना है। आप यहाँ पे खुद देखेंगे तो बताया गया है कि आपको जो है पोस्ट के माध्यम से आवेदन करना होगा। जिला बाल संरक्षण इकाई रोहतास, विकास भवन, प्रथम स्थल, समाहरणालय परिसर, रोहतास, सासाराम, पिन कोड बयासी ग्यारह पंद्रह के पते पे आपको बाई पोस्ट लिफाफा में जो है भर के भेजना होगा। दस एक दो हज़ार तेईस के शाम के पाँच बजे तक जो है आपको इसको भेज देना, यानी कि दस जनवरी दो हज़ार तेईस से पहले आपको आवेदन करने होंगे।
बोला गया है कि जो भी आवेदन पत्र आप भरेंगे उसके साथ जो भी शैक्षिक योग्यता प्रमाण पत्र है, अनुभव प्रमाण पत्र है, जाति प्रमाण पत्र है, आवासीय प्रमाण पत्र इत्यादि की जो भी आप डॉक्यूमेंट्स लगाएंगे सब पे जो है सेल्फ अटेस्टेड करके जो है पंद्रह रुपये का टिकट भी चिपका कर आपको यहाँ पे आवेदन अपना भेजना होगा। यहाँ पे बताया गया है कि आपको जो लिफाफा है उस पर लिखना होगा कि आप जो है कौन से पद के लिए आवेदन कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ यहाँ पे बताया गया है, तो आप इसको एक बार देखेंगे और नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि साफ साफ यहाँ पे आवेदन करने का जो प्रपत्र है वो भी दिया गया है। यहाँ पे आप खुद देख सकते हैं कौन सा पोस्ट के लिए आप फॉर्म को फिल कर रहे हैं, आवेदक का नाम क्या है, हिंदी अंग्रेजी में, पिता का नाम क्या है, माता का नाम क्या है, लिंक क्या है, बाकी यहाँ पे जो भी अपना जानकारी है वो आपको बताना होगा और यहाँ पे सिग्नेचर करके जो है आपको भेजना होगा। तो ये जो है दो ज़िले के लिए वैकेंसी निकल के आई हुई थी, जिसके बारे में मैंने आपको क्लियर करके बताया। अब इसको डाउनलोड करने के लिए और इसके बारे में अधिक जानकारी के लिए आपको जो है easy to net dot com पर आना होगा, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो यहाँ पे दोनों वैकेंसी के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगा, दोनों का लिंक आपको मिल जाएगा। इस तरह से देख सकते हैं कि यहाँ पे जो रोहतास का है, यहाँ पे रोहतास का भी मैंने दिया हुआ है और अरवल का जो है उसका भी मैंने यहाँ पे पोस्ट लिख रखा है, जिसके हिसाब से आप सारे जानकारी को यहाँ पे पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। और नीचे आएंगे तो इसका जो एप्लीकेशन फॉर्म है और साथ ही साथ नोटिफिकेशन है उसको भी यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसका भी एप्लीकेशन फॉर्म हमने नोटिफिकेशन जो है यहाँ पे जारी कर दिया है, जिसके माध्यम से आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड करके फॉर्म को आप इंटरेस्टेड है तो फॉर्म को फिल कर सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है सारा जानकारी यहाँ पे क्लियर करके बता दिया कि दो ज़िले से भर्ती निकल के आई हुई थी, जैसे कि अरवल और आपका रोहतास यानी कि सासाराम जिला से जो है यहाँ पे भर्ती निकल के आई हुई थी। तो मैंने यहाँ पे सारा जानकारी क्लियर करके बता दिया है। तो अगर आप कोई और ज़िले से आते हैं तो प्लीज़ आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा, उसके रिगार्डिंग जब भी कोई भर्ती आती है तो आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।